अभी अभी मैंने Anek मूवी का ट्रेलर देखा है। इसके अंदर Ayushmann Khurrana जो है वो मेन भूमिका में नजर आ रहे हैं और काफी बढ़िया उनका लुक रहा है। North East India को लेकर इसके अंदर प्रॉब्लम दिखाई गई है कि कैसे North East India के अंदर काफी सारे जो लोग हैं वो एक अलग देश की मांग करते हैं, अलग अलग राज्य की वो मांग करते हैं। तो ये सब चीजें इस मूवी के अंदर, ट्रेलर के अंदर हमें थोड़ा बहुत देखने को मिली है। एक जो पर्टिकुलर डायलॉग इसके अंदर बोला जाता है, इसमें कहा जाता है कि हम इंडियंस क्यों यूज नहीं करते, बजाय कि हम साउथ India नॉर्थ India करते हैं, तो हम इंडियंस यूज क्यों नहीं कर सकते? भाई हम Indian ही हैं, तो चाहे वो आप साउथ की बात कर लो, चाहे आप नॉर्थ की बात कर लो, चाहे वो ईस्ट की बात कर लो, चाहे वेस्ट चाहे नॉर्थ वेस्ट की बात कर लो, आप किसी भी डायरेक्शन की बात कर लो, हम इंडियंस ही हैं। अगर कोई इंसान अपने साथ साउथ India लगा के बात करता है, it's mean कि वो अपनी डायरेक्शन बता रहा है कि वो India के कौन से हिस्से से आते हैं। अगर कोई नॉर्थ India बोल रहा है तो वो it's mean कि भाई वो ये बता रहा है कि मैं नॉर्थ India यानी India के ऊपरी हिस्से से आता हूं। तो क्योंकि हमारे यहां पर डायरेक्शन के हिसाब से बातें होती हैं या फिर कहीं भी जियोग्राफिकली उसको डायरेक्शन के हिसाब से बांटा जाता है, ऊपर के हिस्से को नॉर्थ कहा जाता है, नीचे के हिस्से को साउथ कहा जाता है, इधर ईस्ट चलता है, इधर वेस्ट चलता है। तो ये सारी जो चीजें होती हैं वो डायरेक्शन के आधार पर बोली जाती हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि साउथ Indian अपने आप को बिल्कुल अलग समझते हैं, वो इसलिए अपने आप को साउथ कहलाना चाहते हैं क्योंकि हम India, मेन India नहीं कहना चाहें। तो ये अजीब सा जो डायलॉग मैंने सुना ना, मुझे बड़ा, मतलब कि क्या लिखे हो यार, थोड़ा सोच समझ कर कॉमन सेंस लगाओ ना। वहां पर हर कोई इंसान यहां पर अगर बात करता है तो वो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन को रेफर कर रहा है। इसका मतलब यह नहीं हो जाता कि वो India से अलग हो गया है, वो Indian ही है। इस बात को दिमाग में बिठाओ और ये फालतू का कॉन्सेप्ट लोगों के दिमाग में घुसेड़ना बंद करो कि भैया वो इंडियंस नहीं है अगर उसने साउथ India बोल दिया तो, ऐसा नहीं हो सकता। दूसरी चीज जो हमें इस ट्रेलर के अंदर देखने को मिलती है वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर हमें जो सेवन सिस्टर राज्य जो है, हम इनको इस नाम से जानते हैं, सेवन सिस्टर के नाम से, तो वहां पर प्रॉब्लम्स दिखाई गई हैं कि कैसे वहां पर अलग अलग जो ग्रुप बने हुए हैं अपने आप को एक अलग देश की मांग करते हैं क्योंकि लोग उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। आ, उनकी जो वेशभूषा है या फिर उनकी जो जहां पर ज्योग्राफिकल लोकेशन के कारण जो शरीर जो स्ट्रक्चर बना हुआ है उसकी फेशियल स्ट्रक्चर के कारण उनको वहां पर इंडियंस बोल मानने से इनकार करते हैं, उनको ऐसी ऐसी चीजों का सामना करना पड़ जाता है। तो यहां पर यह प्रॉब्लम दिखाई गई है। तो काफी सारे अलगाववादी वहां पर हमें देखने को भी मिलते हैं। एक जो चीज हमें यहां पर ध्यान रखने वाली है कि गवर्नमेंट काफी टाइम से प्रयत्न कर रही है कि जितने भी जो अलगाववादी हैं, जो अपने आप को कहते हैं कि हम एक अलग से स्टेट या अलग से जो देश की मांग करते हैं हम लेकर रहेंगे, तो यहां पर गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रयत्न, बहुत सारी स्कीम ऐसी चलाई हैं कि वो हथियार छोड़कर वापस मेन स्ट्रीम में आ जाएं। सरकार ने उनको रुपए दिए हैं, उनके खिलाफ जो भी जो भी उन्होंने गलत काम कर रखे हैं उनको कहा है कि हम सारे खराब बंद, बंद कर देंगे, आप बस आके अपनी एक नॉर्मल लाइफ जी लीजिए। तो इस तरीके के प्रोग्राम वहां पर गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं। कोई एक दिन में या फिर कुछ टाइम में ये सारी चीजें रिजोल्व नहीं हो जाती। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है ऐसी कि भाई एक ग्रुप को सरकार ने कहा कि आप इस ग्रुप के लोगों को कहा कि आप इस ग्रुप को बंद कर दीजिए और मेन स्ट्रीम में आ जाइए, आप आम नागरिकों के साथ मिलकर रहिए, आपको हम इतना मुआवजा देंगे, आराम से रहिए, शांति बनाए रखिए। तो वो उस ग्रुप से निकलकर एक मतलब कि आम लोगों में आ जाते हैं, लेकिन फिर वापस एक नया ग्रुप बना लेते हैं। उनका ये काम बना रहता है कि रुपए ऐंठ सके। तो काफी सारी प्रॉब्लम्स हमें नॉर्थ ईस्ट के साइड से देखने को मिलती है। मेरा मेन कंसर्न ये है कि इसके अंदर गलत इंफॉर्मेशन ना दिखाई जाए, ये कहते हुए कि वहां पर गवर्नमेंट आफ्सपा का बहुत गलत यूज कर रही है, क्योंकि काफी टाइम हम सुनते हैं कि आफ्सपा वहां पे लगाया गया है तो लोगों को बिना बेझिझक मार दिया जाता है। वहां पर बहुत सी चीजें हैं, उनको टैकल करने के लिए उन चीजों का यूज किया जाता है। और आप देखिए कि North East India के अंदर जैसे गवर्नमेंट ने स्कीम लगा रखी है, वहां पर इवन किसी ने किसी को मारा है, अलगाववादी रहा है, अपने लिए एक अलग देश की वो मांग करते हैं, तो गवर्नमेंट उनके साथ टेबल पर बैठ के बात करती है। वहीं अगर आप कश्मीर में बात करें तो कश्मीर में किसी के साथ टेबल पर बैठ के बात नहीं की जाती, उनको सीधा गोली मारा जाता है। तो ये सारी चीजें आपको देखनी चाहिए कि कैसे गवर्नमेंट अलग अलग तरीके से बिहेव करती है, समझ में आता है। देखो नो कश्मीर वालों का तो एक ऐसा है कि उनको सब पता है, बावजूद इसके कि वो इस देश को टुकड़े करने के लिए वो तैयार रहते हैं, तो इसलिए सरकार उनके साथ कभी भी बात नहीं करेगी। North East India के साथ हमारी प्रॉब्लम अलग है, उसको अलग तरीके से टैकल किया जाता है और धीरे धीरे चीजों में बदलाव होता है, एक दिन में कुछ भी नहीं हो सकता। तो यहां पर जो लास्ट में बोला जाता है कि, कि यार ये तो बड़ी सिंपल सी प्रॉब्लम थी, इसका सॉल्यूशन ये था, तो यहां पर उसको ध्यान में रखना चाहिए कि एक दिन में कुछ भी रिजोल्व नहीं हो सकता। तो काफी सारी चीजें हैं इसके अंदर जो मुझे कंट्रोवर्शियल या फिर कंट्रोवर्शियल तो क्या कहूं, होनी चाहिए, कंट्रोवर्शियल इशू उठाने चाहिए, लेकिन गलत इंफॉर्मेशन ना आ जाए, लोगों को गलत धारणा ना दे दे कि यहां पर ये सब चीजें कही जा रही हैं, एक्चुअल में कुछ अलग होती हैं। काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने पढ़ा लिखा कुछ नहीं होता, वो न्यूज भी नहीं पढ़ते हैं या फिर उसके बारे में कोई स्टडी नहीं करके बैठते हैं, उनके सामने मूवी बन के आती है तो वो उसका लगता है कि यार ये तो बहुत ज्यादा सत्य है। अरे आप खुद रिसर्च करिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मूवी गलत है, आप उसके ऊपर रिसर्च करिए ना कि क्या उसके अंदर जो दिखाया गया है वो सही है या गलत है। तो मेन कंसर्न मुझे इस मूवी का ये लगा। बाकी इस मूवी के अंदर जो भी इसमें हमें एक्शन देखने को मिलते हैं या जो भी सिनेमेटोग्राफी हमें देखने को मिलती है वो मुझे काफी पसंद आई और मैं देखना चाहूंगा कि इस मूवी के अंदर कोई भी मिसलीडिंग चीजें ना दिखाएं यार, क्योंकि बॉलीवुड का हमेशा काम ही यही रहा है कि गलत से गलत, घटिया से घटिया ऐसी प्रोपेगेंडा को हमारे सामने लेके आना जिसका कहीं से भी कोई ताल्लुक नहीं होता एक्चुअल या रियलिटी से। तो ये चीज मुझे इसमें डर लगा और मुझे लगा कि इसके ऊपर बात करनी चाहिए, इसलिए मैं कर रहा हूं। खैर आपके क्या विचार हैं वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जिन्होंने नहीं देखा एक बार जाकर इस ट्रेलर को देख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है ऑब्वियसली, इसको तो देख ही सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।